अब है हलो फ्रेंट्स ग्रमानिक हाव यूप आप लोग पुर अच्छे होगे और आपकी अस्टली भी बहुत अच्छे तरीके से चल रहें प्रिवेर्स लेक्ट्टर में हम लोग केमिकल रेक्शन और में डिसक्श कर रहें जिसमें हम लोगों यह जाना था कि आफिर केमिकल क्या है और इस केमिकल प्रियाजट्र का क्या में रख रहें इसके साथ नों लूगों और में डिसक्श कर चुके थे हमोलाइटी क्विसर क्विजर्ण इस सब के बारे में प्रिक्श्टर कर चुका है आज हं लोगों के पहिने ।از आफिक और डेक्षिक्षिंट भीए इस ही किए थे थिए चैनल ज़र पेस्ट न तो खोड़ियों दिया है केमिकल येक्शन है इस मेली से फोर ट्युर्ट जोड़ता है मेली फोर ट्युर्ट इस और है एक कालता हैं कॉम्बिनेशन एक देहें हैं combination reaction दूसरा decomposition decomposition next क्या हाइब का displacement reaction displacement reaction और नूबर फौर जो हता है वो क्या है rearrangement rearrangement ठेक है यह है यह यह है यह यह तर फोर टर्प्स लिकल्षर के मिकल लिक्षर बाकी जितने भी तरीका का chemical reaction होता है वो सब इसी के अंतर गयता है तो there are mainly four types of chemical reaction and these chemical reactions are one को होता है combination, decomposition, displacement and re-avancement ठीक है अब जाहें यह जो combination reaction है यह जो combination reaction है this combination reaction is also known as addition reaction इसे ही हम addition reaction का नाम भीता है ठीक है यह जो de-composition है इसे हम क्याटट में elimination reaction का नाम भीता है यह जो displacement होता है इसे हम क्याटट में substitution reaction का मांभीता है यह जो substitution reaction और यह जो re-arrangement होता है also known as isomerization isomerization तो आखिर जब यह दोनों एक ही तरह का रियक्शन है जब यह सब एक ही तरह का रेक्शन को फो कर रहा है तो फिर इसका अधर अधर नाम क्यों जी रहा है जीत तरह क्योंकि इसमने थोढ़ा सा ही है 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 तरह समयेशन क्या है तो इसमें के बाद फोड़ा सा दर इंप्राइनी थि प reicht Santa खी अब इसमें तो इसमनों कर थोड़ा सा पीनिमारियंत दो जब यह सब शेल ही है तो फिर सर्भी में डिपहरेंस क्या तो इसमें के बाल एक थोड़ा सा difference, गो difference किया, कि यह जो reaction है, यह reaction जो है, इस reactions are the types of inorganic reaction, यह जो reaction ने गुद इन और गैनिक रेक्शन का example है, और यह जो reaction है, यह organic reaction का type, ठीक है, यह के बाल इस difference इतना है, यह क्या है, इन और गैनिक रेक्शन को indicate करता है, जब कि यह क्या करता इस आए अचिव प्रावनिक रेक्शन को indicate करता है, यह जो जो झाल विधक रेक्शन को इंडिकेट करता है, यारि हम का सकते हैं आपर कि tiles of chemical reaction are further classified into organic reaction, र इन और गैनिक रेक्शन, इन और एंऔर गैनिक रेक्शन, इन और गैनिक रेक्शन, ने यह जोड़ीत तो ट्लासिए, जानना है कि आखिर दो मेंट डिफ्रेंस किया, तो डिफ्रेंस यहां पर बहुत ही छोटा, सिर्फ इत्मा लगना है आपर कि in case of inorganic reaction, हमें जो example देना होगा, वो example हम किसका देंगे inorganic component का use करना, ठीक है, यालि इसमें हमें क्या करना, example देने के लिए inorganic molecule का use करना, जब कि in case गये सब organic reaction दिना थुपिंग दा organic reaction हमें organic molecule का use करके exam करें है ठीक है, बस यह थोड़ा सा difference है, ठीक है हम इसमें क्या क्या करेंगें Ciao देक हैं Aging substance का use करेंगे यह क्या हम आपको इसका différence का yuk करेंगे तो यह क्या हो अर्गनिक reaction जब की यह क्या है inorganic reaction है बस थोड़ा से difference है, ठ चैंखें अभी हम आपको जो इसका डिफियसन बताएंगे, वो इस तरह से बताएंगे, कि आप दोनों एक ही तरह से define कर सकते हैं. ठीक है, combination reaction और addition दोनों को आप एक ही तरह से define कर सकते हैं, वो भी एक ही definitions है, ठीक है, या फुसी फ़र्पार, deconformation, elimination, displacement, substitution, rearrangement, or isomorizer, इन सभी को आप एक ही तरही में से define कर सकते हैं, वो भी बहुत ही easy ways, ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि आप इन combination और addition reaction किसे कहते हैं, ठीक है तो combination reaction, combination, yes, जाना है कि combination reaction कहते हैं, ठीक है, नाम से बहुत है combination, नाम से बहुत है, एक combination is made up of the two words, में फॉर थो भड अलर धो रुका सिस्ट एग बंट करें संस्ट अव्य kg कि अब्छ 9 rn धुट को युट सिस्ट अップ कुण सरा भी बंट कि यॅंख में में मैं जे तरव इख युट यानि का मत्तब क्यों एक जिसमें क्यों आपाया आडिशन होता है अब सोचेंगे जब इस combination रसन में एडिशन हो रहा है तो सोचेंगे एडिशन किसका हो लिए। कि हम लोग के बार हैं बढ़ रहें तो किसका एडिशन करेंगे एकर श्मॉलोटूज सुछिब इस तरी अधिशन हो तो सोचिए आगेनिगेनी क किमीकल अश्पीशिज को जिसमें केमिकल अश्पीशिज होता है तो जिसमें क्रिदीशन होता है उस रियक्शन कॉंपैट अधि जर रि Isra अधित अधिर आज़ेंगवात आब और आरिगे चुकहीं ज़़ा पर अधिसन भोगा हुआ अधिस उका अधिर जोपारएंश होगा है। छोटे होगा यह लोगने भणे उप्येंशली जोगा च्पविर को रहेंशली जोगा जोगा जोटे होगा वेगें हम छोड़े दोख हो तो नहीं है जब छोटा छोटा, मॉल्कुल अगर जूड कर एक बड़ा मॉल्कुल बनाता है उस reaction को हम क्याकतें, combination reaction का नाम दोते हैं ठीक है क्योंकि यहां लिपाबाई addition उसी मोता है जो छोटा-छोटा molecule होता है ठीक है छोटा-छोटा अस्पेसित होता है जब जूड कर एक बड़े molecule का फोर्मेशन गरता है this process is known as combination reaction इस process को हम क्याकते combination reaction का नाम होता है तो यारी हम कर सकते ठीक है तो that type of chemical reaction in which a small chemical species are combined up to each other it can fall abyss in the molecules that is about the combination reaction इसने हम combination reaction का नाम दोता है ठीक है अब अब सुटा-छोटा molecule जब आपसम जोड कर एक बड़े molecule का फोर्मेशन करता है this whole process is known as the combination reaction ठीक है अब इन अन्दर बड़े का था दूसरे बड़े हम का सकते हैं कि जल करेंगे वें when two or more smaller molecules when two or more smaller molecules are combined up to each other it can form a big single molecule और हम क्या कर सकते हैं कि when two or more in terms of groups are attached to each other it can form a big single molecule that is called combination reaction तो combination reaction बब़े बहुत सा एकसाम्प है हाला बहुत सा definition है तो definition हम क्या क्या बता है आपको सबसे बड़े बता है combination reaction is made up of the two words combined adaptation the process in which the process in which chemically chemical species are combined up to each other added to each other are attached to each other and can form a big single molecule and this whole process is known as combination reaction तूसरा difference हम आपको क्या बता है कि वाईसरे बता है in which two or more small species two or more small chemical species are combined up to each other and can form a big single molecule ठीक है और हम क्या कर सकते है कि that type of reaction in which atoms and groups are attached to the molecule and can form a big single molecule सस्च जापको chemical reaction इस दोनेता chemical reaction ठीक है सस्च जापको reaction इस दोनेता combination reaction इस दोनेता reaction को हम combination reaction का ठीक है जब करेंगे जब चोटा-चोटा molecule आपस में भूड़कर एक बड़ा molecule बनाता है तो केवल इतना याद रखना कि in case of combination reaction cable atom सा group क्योंता attach होता है cable atom सा group attach होता है और attach होने के बाद केवल एक big single molecule का formation बनाता तो जिस reaction में केवल एक big single molecule बनेगा as a product group में केवल big single molecule बनेगा उस reaction को हम के combination reaction का जब जैक है CAO plus S2 यहां पर दो अलग याद चोटा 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 मौकूल है यह दो चोटा चोटा मौकूल आपस में जूड़कर जोड़कर करता है यह बड़ा मौकूल CAOH का मौलटवास का केल्सियम हाट अक्साइड का इसका मात्तब के जब दो चोटा-चोटा मौकूल जब दो यह अधिव चोटा-चोटा मौकूल आपस में जूड़कर एक बड़े मौकूल का फॉर्मेशन करता है तो इस रियक्शन is known as कॉम्बिनेशन इसी रियक्शन को हम कॉम्बिनेशन रिक्शन का आपकर अग सुचिंग कि इस रियक्शन में कॉम्बिनेशन रिक्शन में नार के अंदरू इसमें केवल एक्टम या गूप अटाच होगा तो यहाद कि इस रियक्शन में केवल एक्टम या गूप अटाच होगा केवल अटाचमेंट होगा पुस्स रीक्सान को मिला करते हैं, कॉंबिनेस्न रेक्सान का नाम रहते हैं, चीक है, and in case of कॉंबिनेस्न रेक्सान, there will be no detachment, no displacement of any other atoms or groups, चीक है, अब देखें क्या करें, अब करें कि इस रेक्सान में, कॉंबिनेस्न रेक्सान में केबद atom कि यहांनी मेरा क्या है के वाद लेना जो के वाद लेने के लिए जानता है उसको क्याता है combination connection करें हम कुछ प्रें रहीं इसमें क्यों ओता है के वाद attachment होता है atom सा group सा attached to the molecule only के वाद atom या group इसमें attach होता है there will be no displacement of any other atom सा group इस case में किसी atom या group का attachment नहीं होता है ठीक है detachment नहीं होता displacement नहीं होता है उस reaction को हम क्या करते है combination connection का नाट तो अब सोचिए कि अगर आप से complete difference नहीं सा जा जा रहा है combination इसको करते है तो क्या बताएए कि that type of reaction in which atoms or groups are attached to the molecule without displacement of any other atoms or groups बिना किसी atoms or groups के displacement के ठीक है बिना किसी atoms or groups के displacement के के बिसमे क्योंने एक बिन सिंगल मॉलकुल का फर्मेस होता है तो first step of reaction is the combination reaction तो इस तरह के reaction को हम combination reaction का नहीं होता है ठीक है अगर अगर आपसे question पूछा जा रहा है अगर आपसे question पूछा रहा है कि write the characteristics of combination reaction write the properties of combination reaction तो आप क्या लिए है सबसेपले देखिए combination reaction के properties में सबसेपले इसका definition लिए ठीक है कि combination reaction किसको करते है यह आप define करी लिजेगा और आप two or more molecules आपस में combine करता है और combine करने पाद एक big molecule का formation करता है ठीक है तो this level makes it one the combination reaction ठीक है अगर देखिए अगर तो सबसेपले characteristics of combination reaction क्यों जागा आपका definition of combination reaction यह देखिए दूसरा है अब हम रहा है कि in case of combination reaction in case of combination reaction reaction only atoms or molecules only atoms or molecules molecules or chemical aspices or chemical aspices are attached only are attached only इसमें केमल atoms आपका attachment होता है ठीक है नम्बर थर्ड आपकास में सबसेखिए नेस्ट पुपेंड आपकास में सबसेखिए a case of combination reaction there will be there will be no displacement there will be no displacement or detachment there will be no displacement or detachment of any other of any other atoms or groups atoms or groups from the molecules from the molecules from the molecules और इसमें क्या होता है in molecules में से किसी भी atom या group का detachment नहीं होता है displacement नहीं होता है यह इसमें क्या होता है नहीं atons or groups molecules or chemical there will be no displacement or detachment of any other atoms or groups from the molecules तो यह सब क्या है एक निया प्रोड़कि तो इस नए प्रोड़क्ट के formation क्या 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 synthesis कर दढ़ा। ठीक है जोकी हम कर रहे कि इसमें atom साथ कुल व्लापस में जुड कर एक नया बिक मॉल्पू बना रहा है नया बिक प्रोड़क्ट बना रहा है किसी दूसरे परडुक का फोरने.. तो फोरनेशन और वों क्या करती हूएं? सिंस्से है.. गैसे सॱग आप दो परिखना.. इस दूसरय पड़ूती है तो बढ़ती है.. सेल ईसम्तमे अटिर्दिस करने सब्सक्रा.. श॥ णुन रहें.. कि combination reaction के case में formation of product हो रहा है, formation of product हो रहा है, मतलब synthesis हो रहा है, किसी दूसरे समस्टांस का, और हम यह भी जानते हैं कि in case of formation, in case of formation, energies की है ना, ठीक है, formation के case में energy क्यों ना है, क्यों हो रहा होता है, तो अब सोचिए, कि जहां पर combination reaction हो रहा होगा, जहां पर formation of product हो रहा होगा, जहां पर synthesis हो रहा होगा, वहां पर energy का evolution होगा या नहीं होगा, और यस भी होगा, यानि इसका मतलब क्या है कि in case of combination reaction, energy is given out, energy is given out, यहां इनर्डी is evolved out, energy is evolved, यानि energy का हिहा होगा होगा, और जहां पर energy का evolution होगा होगा, उसे क्या का थे, और 300 new reaction का, जाहिए, खर 300 new reaction के बार के बार के दिसक्स करेंगे, हमिन क्या बार की हमें सिर्फ combination reaction के बार के दिसक्स करेंगे, घ्र, तो अब आप यह समझ चुक्छ जुक होगे, क्या ही इसको कहते हैं, और कारवास का और इनicorn के case में इनर्जिक उट्वेडा और होता है इसी कारा मुझे कर सकते हैं यह जो कॉंबिनेशन रेशन होता है इसमें इनर्जी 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 का इप्लिशन होता है इसके प्रोपड़ेश को भी दिख सकते हैं के उसके डिफिनेशन के कार्ण साथ है अब आपके समझ चुक्राने कि आपके को इसको कहा रहा है अब है इसके बहुत से इक्जामपल है और इस इक्जामपल से हमिएद देखेंगे कि आपके लिए इतो या नहीं है तो चाहिए इ अब देखिमे एक्जम्पल्स सबसे पहले एकलम इङक्व council कैंश में इसकिक तेके युले ही विए ए इक्वोट्न फियो टेख्जा अल्मा मदुी पर स्प्राश्य वादष्ति हे विए विए पर लोगे विंगे कशनके विएर कक फक्रमेश्न पर वेिए अंच ओर्स गोगें आपस के आपके C A plus O2 form गया करता है C A 4 M G plus O2 form गया करता है M Z 4 ठीक है N S 3 plus S C L form गया करता है M H 4 C ठीक है और इंडोर से एक्जामट पर है तो पहले हम एक सब एक्जामट पर कुछ डिसकस का ठीक है देखें दूख अब सोचे यह जो रियक्षन है यह जो रियक्षन है आपसे कॉस्टन पूशा जाता है तो आपको क्या करना है चूच करने के सबसे आजी तरीकां कि है केゴール using obl duas ऐसे पार में को शक्राम के जिसमें के वाता है कीवर एक single molecule परएशन के वहला है किसे में की एक single molecule का परएशन नूम तो पullieकिन में चीमाम का पील का है इन आपषा न सब्सक्राघ्स के ने इस यह को जो अपुर NICK नहीं दिने की बार्तिर्वर मयं आ ten विगी सिगन मॉल्पुर में बनाघ टो जब यह ऑड़ नहीं करी दो द्रेगें इस результат को सब्सक्रांद Что ook यह शंद्देर को अभेड पीमिल को खुल के मढशना हुँग तो नहीं इस की पाल हुआ है कहिं पाला च्छा है एस नान। कि वाँ अटेच्चमड हाँ ढरेको आर्टेशिमन वोड़े इंची दॉसर अगल्रिंद अननि में सु शाला था टेशिमन चाहics пример यह विए सम dauर खिकाब各 श कुं चैवम ने गिए। यहां पर जितना वी atoms और groups है वो सब के वादा आपस में attach होगा है तो जब करेंगे atoms और groups attached only और after attachment ए big signal molecule is formed such type of combination दोरा दर combination यानि in case of combination के वाद एक big signal molecule का formation होगा after the attachment of atoms and groups तो इस case में के वाद atom और group attach होगा है so we can say this is the example of combination selection in case of CAO plus CO2 यहां भी देखिए atoms of group attach होगा तो after attachment के वाद big signal molecule का formation होगा होगा तो फस्ट आप of chemical reaction is the combination so we can say it is also the example of combination reaction तो एक्साइम्सों यह इला हो देखिए me के वाद और बेखिए we can say it is the name fine बेखिए अभा देखिए जर्चे में उब कोई नहीं रहा हो रहो हो क्यों के वाद जर्चेमेंट हो रहा है सक्वादू तो जब हम देखिए किसी खेंडिर को केवल अब धिया जाए अब इस लिए इस लिए सबसे पर ने किया है दो मोल कि बनता है यहां का अब दो मतलब यहां पर क्या है आपस में अदला बतली हो रहा है यहां इसका इसका और एक के पास यह आपस में किया कि अदला बतली करते है स करहे है यहां सब्सक्राइoberर परock जो आखी ह deputy करने सब्सक्राइब करते है girls tuvo को पास प्रसम दोष्थ सब्सक्राइब किया है कि पूसरा इस रिएक्टलन में यहां इस इसब्स्सक्राइब को शृति है yeah and we have a displacement वहरा जलकि हम जाहते है कि in case of combination axle there will be no displacement of that's why we can say it is the example of and it is the example of combination but it is not common the example of combination क्यों? because him like displacement वहरा Atana group का ek molecule का formation नहीं होरा single molecule का नहीं होरा टेक और इसी कारब कर सकते हैं कि यह जो ए't a combination axle नहीं होरा तो इस तरह से आप recognize मिं कर सकते हैं कौन combination होगा, कौन नहीं होगा. तो चुकि सबसे बले हम आपको combination reaction के बारे विए केवल रहता है और इसी कारणों कहा सकते हैं पर कि इसको decolonize करना इसको इसको करना ही केवल हम देखेंगे अगर हम organic molecules का यूज करेगे तो वो क्या आपका addition reaction का नाम है तो addition reaction के बारे में हम carbonates compound chapter में discuss करेंगे चुकि first chapter में chemical reaction and equation में केवल आपको इन organic reaction के बारे में discuss करेंगे तो चलिए इसके बाद कर जो lecture होगा वो related होगा decomposition reaction से ठीक है और हम जानते हैं कि decomposition reaction is just reverse process of combination कैसे होता है इसके बारे हम next lecture में discuss करेंगे तब तक लिए सेफरी है thank you